एट नवंबर को पद्मा अवार्ड समारोह हुआ राष्ट्रपति भवन में, जिनमें सेवन पर्सनैलिटीज के लिए पद्म विभूषण अवार्ड मिला और 10 पर्सनैलिटीज के लिए पद्म भूषण अवार्ड मिला और 102 पर्सनैलिटीज के लिए पद्मश्री अवार्ड मिला, जिनमें जो पर्सनैलिटीज थी जैसे पीवी सिंधु, मैरी कॉम, करण जौहर और कंगना रनौत एक्सेट्रा। तो यहाँ पे अवार्ड पीवी सिंधु और मैरी कॉम के लिए दिया जाना वाजिब है, लेकिन जैसे ही अवार्ड दिया गया कंगना रनौत को तो सोशल मीडिया में एक हंगामा मच गया कि भाई क्यों ऐसा क्या कर दिया कंगना रनौत ने, जिसके लिए उनको पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया है। तो आइए दोस्तों, आज यही जानते हैं इस वीडियो में कि कंगना ने ऐसा क्या किया था जिसको उसके लिए पद्मश्री अवार्ड दिया गया। आइए जानते हैं। दोस्तों, मैं अगर अपना ओपिनियन बताऊं तो कंगना रनौत पद्मश्री अवार्ड के लिए जीरो परसेंट डिजर्विंग कैंडिडेट है। मैं यहाँ पे आपको बता दूं, जो पद्मश्री अवार्ड है वो इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, जो कुछ ऐसी फील्ड में दिया जाता है जैसे science, engineering, public affairs, social work, trade and industry, medicine, literature, sports and civil services. तो इसका सीधा सा मतलब यह बनता है, अगर कोई इंसान इन फील्ड में कोई रिमार्केबल काम करता है तो उनको ये अवार्ड दिया जा सकता है। लेकिन कंगना को जो ये अवार्ड दिया गया है, ये तो ऐसे लगता है जैसे कंगना ने गवर्नमेंट की तारीफ करने के बदले में गवर्नमेंट से ये अवार्ड लिया हो। दोस्तों, अगर कंगना रनौत की एक्टिंग के बारे में बात करें तो मैं उनका बहुत बड़ा फैन हूं। वाकई में कंगना रनौत एक कमाल की एक्टर हैं, लेकिन वहीं पर उनके व्यक्तित्व को देखें तो कंगना रनौत एक बहुत छोटी और गिरी हुई सोच की औरत है। पिछले एक साल से जितनी गिरी हुई हरकत कंगना की देखने को मिली है, शायद ही इससे पहले किसी और पर्सनैलिटी की ऐसी हरकतें देखने को मिली हों। कोई एक साल से अपने घरों को छोड़कर सड़कों पर बैठे हुए प्रोटेस्ट और आंदोलन कर रहे हुए किसान उनके लिए आतंकवादी और खालिस्तानी हैं, और ये स्टेटमेंट उनकी बार-बार देखने को मिलती रही है। तो ऐसे ही पद्मश्री अवार्ड के मिलने के बाद भी कंगना रनौत एक वीडियो जारी करती हैं और उनमें फिर से किसानों को खालिस्तानी कहती है, और वो कहती हैं ये जो अवार्ड मिला है ये किसान भाइयों के मुंह पर एक तमाचा है। कंगना हर उस इंसान का विरोध करती है जो गवर्नमेंट का विरोध करता हो या फिर गवर्नमेंट से सवाल पूछने से नहीं हिचकिचाता हो। कंगना ने किसान आंदोलन का विरोध किया, शाहीन बाग का विरोध किया, बंगाल में जो बीजेपी की गवर्नमेंट हार गई थी उसका विरोध किया, और बंगाल की हार के बाद कंगना एक ट्वीट करती हैं जिसमें वो modi जी से कहती हैं कि आप उसी रूप में आ जाइए जो आपका 2002 के दंगों में रूप था।
मतलब आप उसी विराट रूप में आ जाइए जो आपका 2002 के दंगों में देखने को मिला था। और इसके बाद Twitter ने kangna को अपने प्लेटफॉर्म से परमानेंटली बैन कर दिया और उसके बाद फिर kangna की ऐसी बकवास वाहियात बातें कम देखने को सुनने को मिली थी। लेकिन अब गवर्नमेंट ने उसको अवार्ड दे दिया है। अब kangna का फिर से कॉन्फिडेंस बढ़ गया है। अब kangna की ऐसी और बकवास सुनने को मिलती रहा करेंगी। दोस्तों, मेरे ओपिनियन में जो ये अवार्ड kangna को दिया गया है, ये इस अवार्ड की शान पर एक धब्बा है। एक्चुअल में जो इसके हकदार थे वो मेरे ओपिनियन में सोनू सूद हैं। यहां पर अकेले सोनू सूद ने इतना काम किया था जितना पूरी गवर्नमेंट ने नहीं किया था पेंडेमिक के दौरान। सोनू सूद ने हजारों लोगों को जो माइग्रेंट्स और वर्कर्स थे उनको उनके घर पहुंचाया और कोई 75,000 से ज्यादा लोग उनकी पेंडिंग लिस्ट में भी थे। और फिर उसने एक योजना चलाई, शक्ति अनुदान योजना, जो कि उसने अपने पिताजी के नाम पर चलाई थी, जिसमें वो डेली कोई 45,000 लोगों को खाना खिलाते थे और उनका इलाज कराते थे। तो इन सब के चलते सोनू सूद काफी लाइमलाइट में रहे और सोशल मीडिया में एक हीरो बन गए थे। और ये सब बात एक इंसान को गवारा ना थी, क्योंकि लाइमलाइट में रहने का, हेडलाइंस में रहने का और कैमरे के सामने रहने का हक सिर्फ एक इंसान को है। ये उन्हीं का सुप्रीम काम है। और उसके लिए फिर सोनू सूद को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की रेड का सामना करना पड़ा। तो यहाँ पे सोनू सूद सरकार की आंखों में तभी से खटकने लग गए थे, तब उसने सरकार की इतनी सारी नाकामियां लोगों के सामने लाकर खड़ी कर दी थी। पेंडेमिक में इतना काम किया था और वो सोशल मीडिया पे एक हीरो बन गए थे और गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करने लगे थे। लोग यहाँ पे गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करने लगे थे। उसके बाद फिर सोनू सूद पर इनकम टैक्स की रेड पड़वा दी। अगर हम यहाँ पे कंपैरिजन देखें सोनू सूद और kangana ranaut में, तो इन दोनों में इतना ही फर्क है जैसे अंधेरे और उजाले में। यहाँ पर जो kangana ranaut है वो इस देश के लिए एक अंधेरा है और सोनू सूद जैसे लोग इस देश के लिए मसीहा हैं। मतलब यहाँ पे एक तरफ है kangna जो बकवास, वाहियात, दंगे भड़काने वाली और लोगों के दिल में नफरत का बीज बोने वाली बातें करती हैं और उनको पद्मश्री अवार्ड से नवाजा जाता है। और दूसरी तरफ है सोनू सूद जो वाकई में तारीफ के काबिल काम करते हैं और ऐसे काम करते हैं जिनको सच में उनको एक अवार्ड देकर सम्मानित करना चाहिए था, लेकिन वहां पे गवर्नमेंट उनके ऊपर इनकम टैक्स की रेड पड़वा देती है। मतलब वाह modi जी वाह। वैसे मेरे ओपिनियन में सोनू सूद जी ने यह काम किसी अवार्ड के लिए क्या भी नहीं था, उसने ये काम किया था इंसानियत के लिए और अपने देश के लोगों के लिए। तो यहाँ पे kangna की एक और वीडियो वायरल हो रही है जिसमें kangna कह रही है कि जो 1947 में आजादी मिली थी वो तो देश को एक भीख थी, एक्चुअल में जो आजादी मिली है वो तो 2014 में मिली है।
And they paid a price, of course, वो आज़ादी नहीं थी, वो भीख थी, और जो आज़ादी मिली है वो 2014 में मिली है।
मतलब एक तरह से जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनकी बेइज्जती यहाँ पे kangna के द्वारा देखने को मिली है।
और वो आगे इस वायरल वीडियो में बात करती हैं हिंदुस्तानी ब्लड का।
Blood will flow, but it should not be Hindustani Hindustani blood.
ठीक उसी तरह जैसे हिटलर बात करता था प्योर जर्मन ब्लड का, जैसे हिटलर कहता था कि जो नाजी हैं सिर्फ उन्हीं का शुद्ध खून है और वही इस देश में जर्मनी में रहने के लायक हैं। और फिर उसके बाद ऐसी बातों से जर्मन के ज्यादातर लोगों का ब्रेन वॉश हो जाता था और उसके बाद फिर हिटलर पावर में आए थे। एक्चुअल में मैंने हिटलर के पावर में आने की पूरी कहानी एक वीडियो बनाई हुई है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो यहाँ पे कंगना रनौत को जो ये अवार्ड मिला है ये गवर्नमेंट की तरफ से कंगना रनौत के लिए एक तोहफा है। ये तोहफा है गवर्नमेंट को डिफेंड करने के लिए और उनकी तारीफें करने के लिए। वरना पिछले साल तो कंगना रनौत ने हदें पार कर दी थी। वो गवर्नमेंट की भक्ति में इतनी लीन थी कि उन्होंने पेंडेमिक में, जब पेंडेमिक सेकेंड वेव पीक पर था, यहां पर लाखों लोगों की जानें जा रही थी और कंगना रनौत अनाप शनाप बकवास कर रही थी। तो दोस्तों मेरे ओपिनियन में ये अवार्ड डिजर्व करते थे सोनू सूद, हालांकि उनको किसी अवार्ड की जरूरत नहीं है। आपकी इस सब में क्या राय है दोस्तों, कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी वीडियो के लिए, ताकि मैं आपके लिए फ्यूचर में बनाता रहूं। Thank you.